आज के वीडियो में LED बल्ब से रिलेटेड कुछ खास जानकारी आपको देने वाला हूं तो वीडियो को complete वाच करना साथ में वीडियो को like और share ज़रूर करना like एम रहेका हमारा 400 like मुझे पता आप लोग ज़रूर करेंगे क्योंकि यहां पर आपके लिए different से different knowledge दाने की हमें सेम company का है अब यहां पर इसमें जो fault है वो mcbcb का fault है वो मापको एक बाद चेक कर आके दिखा दो इसको हम सीरीज में चलाएंगे ठीक है यहां पर देखिए अब यह फॉल्ड जो है यह ज्यादा तर आता रहता है इसमें यह दो-तिन टैप से देखने के लिए मिलता है वो यहां पर दो fault होगे तीसरा होता तेज-तेज से जलता है ठीक है और चौता है जलने के 10 मिनट बाद बिल्कुल बंद हो जाता है बिल्कुल इसी तरीके से यह mcbcb का fault रहता है उसमें क्या रहता है यह pcb का कोई एक bulb यानि कि इस तरीकी की mcbcb यह उपर लगी है ना इसका कोई एक bulb हराब हो जाता है ठीक है तो इस तरीके से यह चीज आपको देखने के लिए मिल सकती है अब यहां पर सारे के सारे बल्ब सीरीज में लगते हैं और ड्राइवर से कुछ voltage output इसके लिए होता है अब यहां पर यह सबसे important चीज है कि कितना voltage यहां पर आना चीए देख से पहले बल्ब का wattage आप देख लेंगे देखिए जरूरी नहीं है कि सभी बल्ब में नव वाट साथ वाट या भी पाच वाट लिखा होगा तो सभी से आपका output सेम होगा किसी-किसी बल्ब की company ऐसी भी होती है जिन में नव वाट लिखा रहता है अंदर से ड्राइबर से 40 आने पर भी उसकी mcpcb अच्छी तरीकी से रंग करने लग जाती है लेकिन किसी-किसी company में ऐसा देखने के लिए नहीं मिलता अब देखिए यहां पर सबसे पहले नॉर्मली जो बनाने का तरीका रहेगा इसको हमने इसमें mcpcb चेक्श करनी है ठीक है चलिए इसको अच् कर ली है और ज्यादतर condition में क्या होता है ड्रैवर होने के बाद या फिट ड्रैवर की अंदर की जो Ic लहादहusalUक्त फैसे आउप यह उशावने करनी एक सो एक तीस मानके चलते एक सो तीस मानके चलते हैं आउटपुट हो रहा है अब यह तो भी बीना लोड के दिखा रहा है अब अगर LED हमारी चल जाए और लोड में कितना यहां पर दिखाएगा चलिए वह हम कोसिस करते हैं देखने की तो यहां हम माइनस में मैंनेस और पलस में पलस को लगा कि इस तरह किसे जोड़ देते हैं ठीक है जोड़िया है अब यहां पर एक LED में चलाता हूं So, a sort करके, तो load में यापर कितना voltage आरहा है, देखिश आ एक सिर्फ, कितना हो गया, saतर, 70了2 हो साय तो इसका है load में voltage बहुत कम हो रहा है, यानि कि MPR इसमें बहुत कम है, MPR बहुत कम हो जाया, तो load में voltage अपने आधा होने लगता है, या फिर कम होने लगता है, तो ऐसी कंडिशन में इसका मतलब कंप्लीट हो गया कि अंदर से हमारी जो वोल्टेज आ रही है वह 22 वोल्ट के आसपास आ रही है विद लोड के साथ तो एक्च्वल इसका आप वोल्टेज आ मनंगे 72 से 74 वोल्ट के बीच में अगर आप इसको बिना लोड के चेक करते हैं तो यह आपको देड़ सो दो सो भी दिखा सकता है तो इसलिए हमें साइस को अपने लोड में चेक करना है अब यहाँ पर एक्टूरेट कौन सा हमारा ठीक है यहाँ पर इस तरीके से भी आप गिन सकते हैं से वैसे ही साथ वाट में साथ लेडी और पांच वाट में पांच लेडी भी लगी रहते किसी किसी में यह कोई एक्टूरेट मैथड नहीं है बाकि आपको मैंने बता दिया जैसे यह तो अपने चेक के लिए वोल्टे कि इसके ओपर देखी कितना है एक दो तीन चार पांच चैसाथ और यह नौ आट की है तो इसमें कुछ ज्यादे यहाँ पर दे रखे हैं कितने हैं एक दो तीन चार पांच चैसाथ आठ नो दस दे रखे कोई बात नहीं यहाँ पर आप इसको भी यूज कर सकते हैं और यहा वोल्टेज आपकी लगभग इस नौवाइट की जो mcpc में इसको लगाने के बाद वोल्टेज लगभग आपकी डिएड़ सो से उपर आ रही है तो समझ लीजिए मतलब 130 से भी उपर आए तो समझ लीजिए यह आपकी जल्दी खराब होने वाली है इसको लगाने के बाद आ 70-75 से लेगे 120 वोल्ट तक enough होता है तो 70 वोल्ट से वैसे ओन हो जाती है और maximum आप दे सकते हैं 110-120 तक भी दे सकते हैं लेकिन वह थोड़ा से ज्यादे रहेगा कम से कम 80-90 तक होना चीए ठीक है अगर 70-75 है तो वह बिल्कुल perfect है कब load में इसको लगाने के बाद आपको यहा पर 100 तक भी खत्रा होता है इसको sort कर लेते हैं चलिए sort हो चुका है अब यहां पर इसको हम change करेंगे change करने का बहुत simple method है यहाँ पर अगर यह online ले चाहते हैं तो इसको ले सकते हैं इनकी link में आपको दे दूआ ठीक है उसको आप ले सकते हैं अभी चलिए इसको मैं निकाल कर सकते हैं तो यहाँ पर इसको आप निकाल लेंगे उसके बाद एक चीज है heat sink compound उसको लगाना आपने नहीं भूलना है वह अभी मैं आपको बताता हूं तो यहाँ पर यह निकल चुका है अगर यहाँ पर पिचका है या फिर उड़ गया है तो इसको आप निकाल के उसको स करने हमेशा द्यान देना है तो इसको इसके उपर आप apply कर लीजिए तो इतना करने के बाद इसके उपर आप 9 watt की अगर 9 watt की यहाँ पर LED है तो 9 watt का ही अपलाई कीजिए 7 watt का करेंगे तो वहाँ पर वह फ्यूज हो सकता है देखिए 7 watt वाली mcpcb को आउन करने के लिए 30 से 40 volt enough होता है और 9 watt के लिए आपको मैंने बता दिया कितना 70 से लेके 100 volt तक perfect होता है वैसे 100 volt भी ज्यादा होगा 70 80 तक perfect अब यहाँ इसको लगाना कैसे है तो आपने इस तरीके से लगा लिया कापी सारे में screw होता है कोई बात नी screw नहीं है तो आप इसको भी इस तरीके से आपने लग जाता है और दूनु तरब से आप इसको यहां पर और यहां पर कि इस तरीके से उसको बैठा देंगे तो फाने लिए हमारा लग चुका है अब यहां पर sorting करनी है प्लस में प्लस और माइनस मैं माइनस हमारी solar इंग यहां पर हो नी है तो अब इसमें स्टींग ह हो चुके है अब इसकी लोड को मैं चेक करते हूं उसकी वोल्टेज को लूड में चेक करता हूं तो चलिए एक बास को मैं बंद कर लूँ उसके बाद यहाँ पर इसको टर्च करने के बाद यहाँ पर आपको फोकस करवाता हूं तो इसे कर आप फोकस करेंगे इसमें देखें लोड ले रही है तो यहां पर यह ज़्याद़ रही रही थी तो इसका मतलब उस ila could also रहा था लोट पे और यहां पर बता रहा है हमाँ 87 87 गासवाज बता रहा है तो इसका मतलब यह ज्यादा लोड ले रही है और यह कम लोड ले रही है कोई बात नहीं आपको बता दिया मैंने इस तरीके से आपने इसने चेक करना है तो यह तो हो गया complete और एक और LED है चलिए उ करने का पहले बिना उसके कितना 135-137 के आसपास आ रहा है तो मल्टीमेटर को मैं इस तरीके से आपने जोड़ हूं उसके बाद मैं लोड में वोल्टेज चेक करता हूं तो यह आप इसको स्वाट करता हूं और आप वापर वोल्टेज देख लिए जिए ठीक है मैं स्वाट करता हूं उसको देखिए कितना 72 के आसपास देखा रहा है अब यहाँ पर अब मैं दूसरी वाली mcpcb यूज करूंगा जो कि यह वाली है मेरे पास ठीक है वो अलग थी यह अलग है दोनों अलग अलग है तो यहाँ पर जल्दी से मैं क्या करूंगा mcpcb यहाँ पर लग यहाँ पर देखिए इसे मैंने आपको जोल लिया है अब इसको बचला के आपको दिखा देता हूं तो यहाँ पर नॉर्मली तो आपको विल्टेज बताया था मैंने 135 के आसपासारा है अब इस mcpcb को लगा के लोड मैंने कि यह कम लोड ले रहा है यह ज्यादा लोड ले लगे इसलिए अपने द्यान से करना है चलि मैं आउन करता हूं अब मल्टिमेटर आप देख सकते हैं तो यह थोड़ा सा उससे थोड़ा सा कम लोड ले रहा है ठीक है तो उसमें बता रहा था 87 इसमें बता रहा है 81 तो मतलब सभी कंपनी के leds में मतलब mcbg में बहुत अंत द्यक्त है देखें इसमें भी वही थिकत है बाकी यहां पर मेरे पास 2 थी इसलिए आपको बता दिया है तीसरी तो यहां पर मेरे पास 7 वाट की है इसको यह पर यहां पर यह 9 वाट का बल्बाइश इसमें देखते हैं कोई न कोई हाँ यह LED खराब थी कोई-कोई तैसे short कर पर भी जल जाती है लेकिन होता कहना यह फिर से आपके खराब हो जाएगी आप इसके बंद किजिए उसके बाद फिर से आप खराब हो जाएगी तो इस तरीके से आप LED फल्फ को रिपर कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो बसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रू करना मिल तक अगली है तो आपके जाएगी तो आपके जाएगी जाएगी तो आपके जाएगी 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 ज